नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हैं एक बार फिर से आप तो अभी का फिल्मी सफर में मितुन चाकरवर्ती और गोविंदा के साथ 930 की दोर में रुमेंस किया बड़े पर पर काम किया फिल्में कुछ खास नहीं रही लेकिन आज के समय में वही एक्टरस टॉप के सूपरिश्टार कही जाती है पीवी पर टी आरपी की कुईन कही जाती है आज हम आपको उसी एक्टरस के बारे में बताएंगे जो मितुन चाकरवर्ती और गोविंदा के साथ फिल्में कर चुके हैं रुपाली ने गोविंदा और मितुन चाकरवर्ती के साथ फिल्मों में रोमेंस किया साल 1997 में गोविंदा की फिल्म दो आंक बारहात इस फिल्म की हिरोईन रुपाली कहूं ली थी इस फिल्मेवा सौंग फुर्सद मिले हो तो पर एक्टर के साथ होट अंदाज में धिरक्ती हुई नजर आई थी उनका ये अंदाज फैंस को भी खोब पसंदाया था और आपको भी अपनी आखों पर यकीन नहीं होगा कि ये एक्टरेस वही है रिष्ट में काफी तेजी से वाइरल भी हो रही है वही अगर बात करें मिथुन चक्रवर्ती के साथ मिथुन चक्रवर्ती के साथ रुपाली गांगली ने महज 19 साल की उम्र में फिल्म अंगारा में काम किया था जो कि 1996 में रिलीज जुई थी उस वक्त रुपाली गांगुली की उम्र 19 साल थी तो वही मिथुन चकरवर्ती की उम्र उस समय 45 साल की थी फिल्म में दोनों की कैमेश्टरी कमाल की थी मतादे कि रुपाली गांगुली के पिता अनली गांगुली जाने माने फिल्म डेरेटर थे उन्होंने कई National Award Winning वाली फिल्मे भी अपने नाम की है। उन्होंने ही मिथुन चक्रवर्ती को पहली बार लॉंच किया था। बताते कि एक्ट्रस ने टीवी पर अपने केरी के सुरुवात 2000 में टीवी सीरियल शुकर्न ने से की थी। इसके बाद दो साल बाद 2003 में टीवी सो संजीवनी में वो नजर आई। इसके साथ ही रुपाली गांगुली ने कई बड़े टीवी सीरियल में काम किया लेकिन उनका आज के समय का टॉप लेवल सीरियल है वह है अनकुमा आज के समय में भी टॉप पर रहता है और यह टॉप की एक्ट्रस कही जाती है टीवी इंडुट्री की जो कि टीवी लाने की कुईन भी मानीकिंग है। यहι है वो एक्ट्रस रुपाली गांग्ली जिनोंने मिजुञ जक्रवर्थी और गोविंदा के साथ नाइंटीज के दोर में रोमेंस किया लेकिन आज टीवी की बहुत बड़ा नाम बन चुकी है